परचलिए बापको सिड्नी की खबर बताते हैं जहां एक शार्क की दहशत मची हुई है प्रशासन बीच पर एक बोर्ड लगा चुका है जिस पर लिखा है इंटर वाटर, एंटर वाटर एट ओन रिस्क उस्टेलिया ही शहर सिड्नी के लिटिल बे बीच पर इंदनों शार्क की दहशत है 14 फीट की वाट शार्क ने समुद्र में तैर रहे एक 60 साल के शक्स पर हमला बोल दिया और देखते ही देखते उसे पूरी तरह से निगल गई जैसे ही ये खबर शहर में फैली वैसे ही प्रशासन ने आनन फानन में लिटल बे बीच को बंद कर दिया इसके साथ ही यहाँ पर एक बोर्ड लगा दिया गया जिस पर लिखा है एंटर वाटर एट ओन रिस्क खबर है कि ये शार्क कई दिनों से बार बार लोगों पर हमला कर रही थी लेकिन इस घटना के बार बीच को पूरी तरह से घिर दिया गया है साथ ही यहाँ ड्रम लाइनी लगाई गई है जो कि शार्क को चारा देने के लिए इस्तेमाल की जाती है वहीं प्रशासन की टीम लगातार ड्रोन से शार्क की निगरानी कर रही है फुलिस ने अभी तक शार्क का निवाला बने तैरा की पहचान उजागर नहीं की है आदम खोर शार्कों की कहानी किस्से तो खूब मशूर हैं लेकिन असल जिंदगी में शार्क को शांत और इंसानों से दूरी बनाने वाले जल्चर के तौर पर जाना जाता है हलाकि इसी बीच पर शार्क ने पहले भी कई लोगों को निशाना बनाया है एक रिपोर्ट की मुताबिक साल 1963 में शार्क के हमले से एक व्यक्ति की मौत हुई थी उसी साल एक शार्क ने अभिनेतरी मारसिया हैथवे को घायल कर दिया था बाद में उनकी मौत हो गई थी अब करीब साथ साल बाद अचानक इस घटना ने लोगों की दिलों में शार्क की दहशत पैदा कर दी है ब्यूरो रिपोर्ट जी मीडिया